जब लोग इसलाम को बेदर्द, मुसल्मान को बेदर्द, तलवार के जोर पर चलने वाला धर्म बताते हैं, तो अगर शायद धर्ती में कोई दुखी होता होगा, तो सबसे ज़्यादा दुख मुझको होता है। असलामों अलेकुम दोस्तों, कैसे हैं प्यारे इसलामिक भाईयों, उमीद करता हूं सा अल्ला ख्यारियत से होंगे, अल्ला आप सबको सलामत रखे, मेरा नाम मुहम्मद इफरान है, अज फिर इक नई वीडियो के साथ हाजी राया हूं, इस वीडियो का टॉपिक है, अल्ला कैसे एक है, फिर सुनेंगे मुप्ति सल्मान अजीर साथ के जुबानी पुरुफ के साथ कि अल्ला कैसे एक है, और इस वीडियो से कुछ सीखने की कोशिस करेंगे, इस वीडियो के देखते हैं और इस वीडियो से कुछ सीखने की कोशिस करते हैं दोस्तों, क्या इसमें पांच पार नमाज पड़ी जाती और शुरुआतीorn से करते हैं कि कोई नहीं है ला माने नहीं है कोई भी अल्ला के जैसा और मुहमद deunnle passing अल्लाсь हिस अल्ला Chand य। एंदों के अलावा और किसी को हम पूझेंगे नहीं मानेंगे नहीं अब यह बता तो जिस गत्ती को पांच बार लगातार यही बताया जा रहा हो दिन में पांच बार जब पताया जाता हो तो उसकी मेंटलिटी क्या बनेगी वो सीधे आपके उपर तलवार ले करके खड़ा होगा और जब लोग इसलाम को बेदर्द, मुसल्मान को बेदर्द, तलवार के जोर पर चलने वाला धर्म बताते हैं तो अगर शायद धर्ती में कोई दुखी होता होगा तो सबसे ज़्यादा दुख मुझको होता है ये न सच्चाई है और न कभी ये सच्चाई हो सकती है जिस इसलाम ने पहला कलमा ही कुरान सरीप काई बताता है कि नहीं है इबादत के काबिल सिवाए परमात्मा के और कोई ला इल्लाह इल्लाह मुहम्मद रसूल अल्लाह भलायाब बताईए बेदों का रस बेदों का रस निचोड करके मुहम्मद साहब ने परमात्मा की इबादत करके परमात्मा के पैगाम को एक ही कलमे में दे दिया इससे बड़ा ग्रंथ दुनिया में और क्या हूँ कि वेद के मंडल एक सूप्त साथ का दस्वा मंत्र है इंद्रम वो विश्वतस्मरी हवा महे जने भ्या अस्माकम अस्त के वला ए मनुस्यों तुमको अत्यंत उचित है जर्ध्यान दिजिये अगा ए मनुस्यों तुमको अत्यंत उचित है कि मुझ परमेश्वर को छोड़ कर उपासना करने योग किसी दूसरे देव को कभी मत मानो क्योंकि एक मुझे को छोड़कर दूसरा इश्वर नहीं है इसका संख्षेप हुआ परमेश्वर के अलावा कोई पूजी नहीं है यही है ला इलाह इल्लाह मतलब वेद का यह मंत्र ला इलाह इल्लाह है और ला इलाह इल्लाह वेद का मंत्र है गोरो फिक्र करो तुम्हें इसी से अल्लाह रब लिज्जत की मारिफत हासिल हो जाएगी कोई तो है खालिक इमाम आजम अबु हनीव रह्मतुलाह लेके पास एक देहरिया इस जमाने के भी जो जो एथिस्ट होते हैं एथिस्ट समझते हैं एक नया ये चला हो नया नहीं ये पुरानी है नाम नया लगता है मुलहिद हैं ये एथिजम एथिजम बहुत सारे लोग वो अपने दीन अपना रिलिजियन के जगा पर ये लिखते हैं आप देख लेना इनको एथिजम आप मुस्लिम लिखते हैं कुछ लोग हिंदू इजम लिखते हैं कुछ लोग क्रिस्टियनिटी कहते हैं कुछ जीवज होते हैं लेकिन कुछ हैं जो एथिजम एथिस्ट हैं एथिस्ट का मतलब कोई खुदा नहीं कोई दीन नहीं कोई मजभ नहीं ये बिचारे आवारा लोग है लावारिस लोग हैं जो इस तरह से कह रहे हैं अब इनकी बात मैं आपको बता हूँ इस तरह का एक एथिस्ट इमाम आजम अबू हनीवा के पास आया उसने का खुदा है तुम बार बार खुदा की बात करते हैं मुझे तो नहीं लगता कोई नहीं अगर है तो दिक्ता क्यों नहीं बहुत सारी चीज़े हैं इसी आपने समझाया जो दिक्ती नहीं लेकिन है बहुत सारी चीज़े है उसने का आईजी कोई चीज़ नहीं है जो है और दिक्ती नहीं आपने उसको एक तमाचा लगा है धेला उठा करके मार दिया उसमें का मैं सवाल किया तुमनें मार दिया का क्या हुआ मारत का दर्द हो रहा है कहा है दर्द अब हो रहा है दिखता नहीं है लेकिन एहसास है बहुत सारी चीज़ें इसी है जो दिखती नहीं है लेकिन है बेरहाल आपने उसको जवाब क्या दिया कहा सुनो मेरे साथ आज एक बड़ा आजीब वाकर पेशा है मैं समंदर के किनारे गया था मैंने देखा एक कश्टी को और वो कश्टी की ताजूब खीज बात ये थी कि वो अकेले चल रही है कोई नहीं चला रहा सामान खुझ से लाद लेती है अपने उपर और चल पड़ती है सीधे रास्ते पर फिर थोड़ी देर के बाद साहिल पर आती है और अपना सामान खुद ही उतारती है फिर जैसे ही वक्त होता है फिर चल पड़ती है कोई कश्टी बान नहीं कोई मला नहीं कोई कैप्टन नहीं उसके अंदर सवारी भी नहीं खुद से सब चल रही है ये उस दोर में इमाम आजम कह रहे हैं जब इलक्टरॉनिक दोर नहीं था आज के लोग हो सकता है रिकीन कर लें इलक्टरॉनिक कश्टी होगी हो सकता है कोई उसको इलेक्टरॉनिक मशीन चला रही होगी ऐसा नहीं है उस जमाने में कोई इस चीज़ की वज़ इजाद नहीं थी उसने का क्या पागलपन की बातें कर रहे हो किस को बना रहे हो तुम क्या इसी कोई कश्टी है जो खुद से सामान भी उतारती है और चड़ा भी लेती और चलने भी लग जाती इमाम आजम अबुहनीफा अर्मतुल्ह अले ने फरमाया इतना तेरा दिमाग चलता है कि कोई कश्टी समंदर रपर बगहर चलने वाले के नहीं चलती ये पूरे दिन और रात का निजाम और लोगों की मौत टो ह्यात का निजाम जमीन से प्वादों को अिकालने का निजाम बराबर वक्त पे मौसं के आने का निजाम बगहर किसी के चला ओए कैसे चलता है कभी इसमें ताखिर तुमने देगी कभी तुमने ये देखा कि रात हुई नहीं कभी तुमने देखा कि दिन हुआ ही नहीं वो अपने वक्तों पर सारी चीज़ें चला रहा है अजीजान गिरमी इन तमाम चीज़ों में एक निशानी है उसके वजूद की इसलिए अल्ला रब लिज़त ने सुरह इखलास में उफर्मा कुल हू अल्लाह अहद आए महभूब आप फरमाते वो अल्लाह एक है अब एक होने की निशानिया भी बहुत हैं हम बच्पन में पढ़ते थे हमारे वारे वारी किताब पढ़ाते थे उसमें एक सवाल एक बूरी ऑउरत से किसी ने किया था कि बड़ी भी तुमने ल्लाह को एक माना है का हाँ बिल्कुल वो चर्खा सीलती थी काट चर्खा जिसमें कपड़े सीले जाते है मौलवी साब ने पूछा क्या दलील है कि कोई निजाम को चला रहा है कोई है खुदा उसने का मेरी मशीन ये सबसे बड़ी दलील है मेरे लिए का कैसे का ये जो चकर काटती है मशीन जब तक मैं पाउं हिलाती नहीं ये चर्खा चलता नहीं ये निजामें शमसी पूरा बगएर किसी के चलाए कैसे नहीं चलता आच्छा ठीक है बड़ी अकलमन दौरत है मशीन को ही अल्ला की निशानी समझ लिया तुने उस आउरत से उन्होंने दूसरा सवाल गया चलो ठीक है कोई तो है चलाने वाला ये क्यूं कहती हो कि वो एक ही है का चलो ठीक है उसकी भी निशानी मेरी ये मशीन है उसकी निशानी भी मेरी ये मशीन है कहा कैसे कहा चलो मैं इधर से चलाती हूं तू उधर से चला बैठ जा मेरे सामने मैं इधर से चलाती हूं तू उधर से चला फिर देखते हैं कपड़े की हालत क्या होती है कपड़ा जो है हो सकता है लेडीस की बजाए जेंज का हो जाए जेंज की बजाए लेडीस का हो जाए कुछ का कुछ बन जाए क्यों उन्होंने कहा बात तो सही है उस बूरी औरत ने कहा मैंने अपने चरखे से ही ये दीन सीखा कि अगर काइनात में एक के बजाए दूसरा होता तो जगड़े हो जाते एक खुदा कहता मैं बारिश बरसाओंगा दूसरा कहता नहीं नहीं मैं धूप डालूंगा तीसरा कहता नहीं मैं थंडी लाओंगा इनके जगड़ों में पिर काइनात का निजाम दरहम बरहम हो जाता लेकिन निजाम बराबर बराबर चल रहा है इस बात की दलालत है कि चलाने वाले दो नहीं एक ही है दो नहीं है एक ही है अगर दो होते हैं उसी को अल्लह ने कुरान में फर्माया लब कान फीहिमा अलिहतन इल्लाहु लफसदता अगर दमीन आस्मान में दो खुदा होते अल्लाह के इलावा रब वर्माराए जरूर इसमें फसाद हो जाता जरूर फसाद हो जाता इसलिए कि एक जो अकल से हमारे दर्मियान हमने देखा है वो दो लोग नहीं चलातें दो लोगों के जहनियत अलग हो जाती यह भी एक इल्म है फलस्फी लोगों के धिमाग के अतवार से भी हमने उसको थाबीत कि अगर दो हैं तेहली बात आपके धिमाग میں यहोना चाहिए कि खुदा वो है जो किसी का महताज नहीं इतनी बात तसलीम करते हो जो किसी का महताज नहीं जब ये फार्मूला तुमारे दिमाग में है तो आप दो को लेकर क्या हो दो को लाओगे तो दोनों का दिमाग एक साथ नहीं चलेगा या तो फिर मशौरे से चलेंगे مشورہ करेगा तो एक दूसरे का मौताज होगा और जो मौताज होगा वो खुदा नहीं होगा विशाल के तोर पर दोनों बैटें चलो आज मिटिंग करतें कल बारिश करेंगे तो जाहिड सी बात है एक ने दूसरे को पूछा तो पहला वाला दूसरे का मौताज हुआ कि अब खुदा के बारे में हमारा तसवूर यह है वो अपने कामों में किसी की शिराकत नहीं चाहता कोई शरीक नहीं है उसका अब अगर शरीक हो गया तो उसकी फ़जीलत कहा है एक होने में जो फजीलत है वो दो में है नहीं एक होने में जो फजीलत है वो दो में है नहीं इसलिए हम लाकों करोडों के सामने सर जुकाने वालों से कहते हैं मान लो एक ही को एक ही को तसलीम करो इसलिए कि जितने अदियान हैं दुनिया में तकरीबन सब के हाँ एक तसौर है खुदा का तसौर सब एथियजम को छोड़ करके मैं बाकी सब की बात करो हिंदूों के नजरियात में भी खुदा का तसौर है कोई तो है एक भगवान के हैं कुछ भी नाम ले इसाईयों के मजभब में यही हमारे रब जुल जलाल का तसौर है खुदा का वो भी एकिन करते है यहूदी भी खुदा को मानते है सिख़्ों के हाँ भी है तकरीबन दुनिया में जो भी रिलीजियस है किसी मजभब को मानता है उन सब मजभबों में खुदा का तसौर है लेकिन अब ये जगड़ा है कि मानने में कौन खुदा है कौन नहीं है यहां तक तो सب मुटफ़क हैं है कोई तो है लेकिन यहां आकर के चूप जाते हैं कि किसको मानना चाही किसको नहीं है इसलिए मेरे अजीज़ो इसलाम ने वो निशानिया रब जुल जलाल के वाहिद होने की और उसके ताकत और होने की रखी है जिसको आज तक दुनिया इंकार नहीं कर सकी और कुरान के इस मौज़जे को आज तक कोई चैलेंज नहीं कर सका मैं साइंसदानों से भी कहता हूँ आपको एक बात ये भी मैं बता दूँ अभी अठारवी सदी की बात है अठारवी सदी में अमेरिका का सफर करने वाले एक साइंसदान ने एक नई चीज़ का इनकिशाफ किया अटलैंटिक ओशियन में या समंदर के एक हिस्से में एक ऐसी जगा है जो बिलकुल ही डार्क है अठार्क स्पेस उसको कहते हैं यानि वहां रोशनी बिलकुल ही सूरज की एक किरन भी वान नहीं आती इतना वहां पर इतनी वहां तारी की है ये कब? अठारवी सदी में आज से दोसो साल पहले की बात से उसने इनकिशाफ किया दुनिया को बताया मैंने एक ऐसी जगा देखी बहुत ही डार्क है बहुत अंधेरा है वो जब वापस आया तो उल्मा रब्बानी ने सूर नूर की खुरानी आयतें पड़ी अधा अधा आखरज यदवू लम यकद यराह लम यकद यराह हाथ भी नजर नहीं आए ये कहां का ये इल्म बहर जिसको कहते है समंदरों का इल्म रखने वाला जो पूरी जिन्दगी समंदरों की खोज में लगा दिया वो लाकर के बताया उसने सोचा मैं बहुत बड़ा तीर मारा हूँ लेकिन जब बताया कुरान पढ़ने वालों ने कि ये तो कुरान में है अला फर्मा रहा है एक डार्क स्पेस है काइनात में जहां तुम हाथ भी निकालोगे तो नहीं नजर आएगा इतना डार्क है वो सट पटा गया परेशान हुआ मैं इसकी तहकी करूँगा ये कुरान में आई कैसे बात सबसे पहला दुनिया का में इंकिशाफ करने वाला हू फर्ला फ़स्त आदमी मैं हू ये पहले से कहां से आ गए कुरान पिर वही दो बाते में बताता हूं मेरे अजीजजों उसको भी यही जटका लगा कि ये कुरान उस जमाने में नाजिल हुआ जब साइंस का वजूद नहीं था और उस पर नाजिल हुआ जिसको दुनिया में किसी ने सिखाय नहीं था बाद में फिर उसने ये सोचा शायद हो सकता है प्रॉफेट मुहम्मद स्लिएल्लाहु आलियोसलम समंदरों का सफर बहुत करते होंगे उनके समंदरों के सफर में शायद कभी ये जगा आ गई होगी इसलिए उन्होंने अपने मन से कुरान में ये लिक दिया होगा उसने ये नतीजा निकाला लेकिन दूसरे ये दिन उसे फिर बड़ा जटका ये लगा कि जब सीरतِ मुस्तफ़ा पढ़ा उसने अल्ला हुआ अकबर वजूर की 63 साला जिन्दगी में आपने एक मरतबा भी समंदर का सफर किया ही नहीं ये बहुत बड़ा जटका लगा कि वो मुहम्म्द स्वाला लिसलम कभी पूरी जिन्दगी में समंदर का सफर किये ही नहीं मेरे अजीज़ों इस बात में गलत फेमी में ना आना कि वो समंदरों को नहीं जानते थे वो मेराज का सफर करने वाला रसूल समंदरों को धरूर जानता है लेकिन ये हिकमतِ इलाही थी कि कभी समंदर के सफर करने का इत्फाक नहीं हुआ अब उसे जटके भर जटका ये लगा जो कभी समंदर को गया ही नहीं वो अगर एटलांटिक ओशियन में मौजूद डार्क स्पेस को बताता है तो जरूर वो अपने पेश से नहीं बता रहा है वही उसको बताया होगा जिसने डार्क स्पेस बनाया गए यही अल्ला रब लिजद के वहदानियत की निशानिया है उसके वजूद की निशानिया है करें हमें दीजिये इजाजत अस्सलामों अलेकुम रहमतुल्लाहि वरकातव फिर मिलेंगे अगले वीडियो